तो जैसा कि आपको पता है कि बोर्ड एग्जाम में बेस्ट स्कोर करने के लिए अनसॉल्व पेपर को हल करना बहुत ज़रूरी होता है। और क्लास ट्वेल्व की Physics विषय की बात करें तो मैंने आप लोगों को अनसॉल्व पेपर के सोल्यूशन के अंतर्गत सेट नंबर दो की अभी तक दो क्लासें दी हैं और आगे की क्लासें काफ़ी दिनों से रुकी पड़ी हुई हैं, बहुत सारे विद्यार्थियों का कमेंट आ चुका है। तो मैंने कहा कि अब चलिए हम स्टार्ट कर देते हैं क्लास ट्वेल्व की Physics विषय का अनसॉल्व पेपर और लगातार आपको इसकी क्लासें प्रोवाइड कर देते हैं, क्योंकि आप सभी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं कि सर क्या आप Physics विषय का अनसॉल्व पेपर नहीं सॉल्व कराएंगे। जी हम बिल्कुल सॉल्व कराएंगे, थोड़ा सा भरोसा रखिए, धैर्य रखिए, हम सारा अनसॉल्व पेपर आपको बहुत ही जल्द सॉल्व करा देंगे, ठीक है ना। देखिए मैथ का तो काफ़ी ज़्यादा सेट सॉल्व कराए जा चुके हैं, अब Physics के बचे हैं, तो चलिए हम आज Physics का ही अनसॉल्व पेपर स्टार्ट करते हैं। तो पाँचवें के खा पार्ट तक मैंने आपको पिछली क्लास में आपको सॉल्व करा दिया था सेट नंबर दो। ये सेट नंबर दो है अनसॉल्व पेपर का, अग्रवाल का अनसॉल्व पेपर उठा लीजिए, कोई भी अनसॉल्व पेपर उठा लीजिए, सेट आपके वही होते हैं। तो सेट नंबर दो के मैंने पाँच के खा पार्ट तक के क्वेश्चनों को सॉल्व करा दिया था, पांचवें का गा पार्ट स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन अगर यही दोबारा रिपीट होगा तो आगे के सेटों में आपको सॉल्व नहीं कराया जाएगा, ठीक है ना, बार बार किसी प्रश्न को नहीं बताया जाएगा। तो जैसे व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत है, आप लोगों ने पढ़ा भी है कि हमारे पास चार प्रतिरोध हों। कितने प्रतिरोध हों? चार प्रतिरोध। चार प्रतिरोधों को हम क्या करते हैं, पहले श्रेणी क्रम में संयोजित करते हैं। व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत समझ लीजिए। व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत ये होता है कि चार प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ करके वर्गाकार आकृति बना ली जाती है, ठीक है, वर्गाकार आकृति बना ली जाती है। और इसमें किया क्या जाता है, इसमें ऐसे देखिए कुछ आकृति ऐसे बनती, चार प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में संयुक्त करके वर्गाकार आकृति में ऐसे ढाल लिया जाता है। एक यहाँ पर प्रतिरोध आपका लगा होता है, एक यहाँ पर आपका प्रतिरोध लगा होता है, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ठीक है। मैं सिद्धांत ही बता रहा हूँ, कुछ और नहीं बता रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। ऐसे चार प्रतिरोधों को लगा दिया जाता है। यहाँ पर P एक प्रतिरोध है, Q है, यहाँ पर R है और यहाँ पर S है। इसको नाम दे देते हैं A B C D, ठीक है। क्या करते हैं, A B के बीच यहाँ पर हम एक प्रतिरोध लगाते हैं, ठीक है, और यहाँ पर एक गैलोनो प्रतिरोध न लगाए, चलिए एक गैल्वेनोमीटर लगा देते हैं, धारा मापी लगा देते हैं, ठीक है। संतुलन की स्थिति भी आपको समझा देते हैं। यहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर लगा देते हैं एक कुंजी के साथ ऐसे श्रेणी क्रम में, ठीक है। उसके बाद ए और सी सिरे को हम क्या करते हैं भाई, एक जो है बैटरी से कनेक्ट करते हुए कुंजी से कनेक्ट कर देते हैं। इस कुंजी को नाम देते थे के वन और ये दूसरी कुंजी आपकी के टू होती है। तो इस तरीके से हम करते क्या है, व्हीटस्टोन सेतु में चार प्रतिरोधों को हम श्रेणी क्रम में संयोजित करके वर्गाकार आकृति में संयोजित कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है कि जब हम कुंजी के वन और के टू दोनों को बंद कर दें, ध्यान से समझिएगा, कुंजी के वन को बंद करेंगे तो धारा प्रवाहित होना शुरू हो जाएगी, कुंजी के टू को बंद करेंगे, ठीक है, तो बंद करें तो इस जो गैल्वेनोमीटर है इसमें धारा विक्षेप ना हो, समझ रहे हो ना, इसमें क्या हो भाई, इसमें धारा विक्षेप ना हो, तो इसे कहते हैं व्हीटस्टोन सेतु की संतुलन की स्थिति। व्हीटस्टोन सेतु की संतुलन की स्थिति में क्या होता है कि जो संलग्न भुजाएं होती हैं, देखिए यहाँ पर संलग्न भुजा क्या है, ए बी से लगी हुई कौन सी भुजा है, बी सी। संलग्न भुजाओं में जो प्रतिरोध लगा हुआ है, ठीक है, जैसे ए बी में लगा हुआ है पी, और बीसी में लगा हुआ है क्यू। इन संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों का अनुपात अन्य दो संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों के अनुपात के बराबर होता है। तो अन्य दो भुजाओं के संलग्न प्रतिरोधों का अनुपात आर अपान एस, ये व्हीटस्टोन सेतु के संतुलन की स्थिति होती है। तो व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत ये आया कि अगर हमको इन चार प्रतिरोधों में से तीन प्रतिरोधों का मान पता हो तो संतुलन की स्थिति से हम क्या करते हैं, चौथे या अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं। यही व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत होता है। हमें उम्मीद है कि आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। अच्छा, इसका निगमन मैंने करा रखा है, मैंने प्लेलिस्ट आपको सारे डेरिवेशन की दे, दे, दे दी है। यहाँ से मतलब जितने भी चैप्टर हैं सारे चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन को मैंने करा दिया है। प्लेलिस्ट आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिलेगी, एक एक डेरिवेशन को तैयार कर डालिए, क्योंकि डेरिवेशन न्यूमेरिकल अगर आपका अच्छे तरीके से तैयार है तो आपका स्कोर बहुत अच्छा जाने वाला है। अच्छा, यहाँ पर देखिए, अब इसके बाद एक प्रश्न भी लगा हुआ है। इस प्रश्न में और बोला जा रहा है न्यूमेरिकल लगा हुआ है। तीन और पाँच नंबर वाला कोई भी प्रश्न आएगा फिजिक्स में, न्यूमेरिकल भी होगा, उसमें डेरिवेशन भी लगा हो सकता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर ध्यान दीजिए तो इसमें इन्होंने कहा है कि दिए गए परिपथ में एमीटर द्वारा धारी मा, मापी गई धारा का मान क्या दिए। एमीटर को परिपथ के हम क्या करते हैं भाई, श्रेणी क्रम में लगाते हैं। एमीटर का प्रतिरोध जो होता है वो शून्य होता है। ठीक है, और अमीटर से हम धारा को ही मापते हैं, वोल्ट मीटर से हम क्या करते हैं, विभवांतर को मापते हैं। वोल्ट मीटर को परिपथ के समांतर क्रम में लगाया जाता है। ये सारी जानकारियां आपको होनी चाहिए। तो इन्होंने कहा है अमीटर में प्रवाहित धारा का मान निकालिए। अमीटर से धारा ही तो मापना है, तो धारा निकालने के लिए ओम के नियम में आप लोगों ने पढ़ा है, धारा निकालने के लिए हम जानते हैं आई बराबर होता है वी अपान आर. अर्थात अगर किसी परिपथ का हमको विभवांतर पता है और उस परिपथ का तुल्य प्रतिरोध पता है तो हम उसमें प्रवाहित धारा का मान आसानी के साथ ज्ञात कर सकते हैं। अब हमको अगर एमीटर में धारा निकालना है तो उसका विभवांतर तो पता है साठ वोल्ट, लेकिन इस परिपथ का हमें क्या पता होना चाहिए, तुल्य प्रतिरोध पता होना चाहिए। और तुल्य प्रतिरोध आप तभी निकाल सकते हो जब आपको व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत पता होगा। क्यों? क्योंकि व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत में बताया गया कि संतुलन की स्थिति में, संतुलन की स्थिति क्या है कि जो संलग्न भुजाएं हैं, संलग्न भुजाएं एक दूसरे से लगी हुई, इनके प्रतिरोधों का अनुपात अगर बराबर हो, अर्थात इसका इसका अनुपात इसके इसके अनुपात के बराबर हो, तो जो बीच वाला आपका गैल्वेनोमीटर हो या कोई प्रतिरोध हो उसमें धारा विक्षेप नहीं होता, अर्थात उसमें धारा नहीं प्रवाहित होती। और जिस प्रतिरोध में धारा प्रवाहित नहीं होती भैया, उसको हम जब क्या करते हैं, श्रेणी क्रम या समांतर क्रम में परिणामी प्रतिरोध या तुल्य प्रतिरोध निकालते हैं तो नहीं लेते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखा जाए ये व्हीटस्टोन सेतु ही है, इनकी इनकी प्रतिरोधों का अनुपात देखो बराबर है कि नहीं, तो क्या दस ओम में प्रवाहित धारा होगी? बिल्कुल नहीं प्रवाहित होगी। ये संतुलन की स्थिति, यहाँ पर भी दस ओम में धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो हमको एक लाइन में लिखना है कि यहाँ पर जो व्हीटस्टोन सेतु है ये किस अवस्था में है, संतुलन की अवस्था में है। किस अवस्था में? संतुलन की अवस्था में। तो संतुलन की अवस्था में होगा तो दस ओम में धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो आप सिंपल सा एक लाइन में लिखिएगा, संतुलन की अवस्था में संतुलित व्हीटस्टोन सेतु है, है ना, यहाँ पर लिख दीजिए संतुलित व्हीटस्टोन सेतु है। चूंकि संतुलित व्हीटस्टोन सेतु है, सेतु है, अतः अतः यहाँ पर जो 10 ओम के प्रतिरोध हैं, 10 ओम के प्रतिरोध में धारा नहीं प्रवाहित होगी, प्रतिरोध में धारा प्रवाहित नहीं होगी, प्रवाहित नहीं होगी, ठीक है। अब जब धारा प्रवाहित नहीं होगी तो इनका जब हम परिणामी प्रतिरोध निकालेंगे तो इनको नहीं लेंगे, समझ रहे हो ना। अब देखा जाए तो ऊपर बीस ओम, बीस ओम, बीस ओम श्रेणी क्रम में है, और श्रेणी क्रम में मान लीजिए पहले बीस ओम, बीस ओम, बीस ओम का तुल्य प्रतिरोध निकालते हैं, वो आर वन है, तो आर वन बराबर हो जाएगा आर वन, ये देखिए जो आप पहला प्रतिरोध, दूसरा प्रतिरोध, तीसरा प्रतिरोध, देखिए श्रेणी क्रम का सूत्र क्या होता है, आर बराबर R one plus R two plus R three. अच्छा मैंने यहाँ पर आर वन मान लिया, इसको हम क्या करते हैं आर डैश मान लेते हैं, सूत्र लगा देंगे R one plus R two और plus R three. R one के स्थान पर बीस, are to के स्थान पर बीस, बीस, ये कितना आ जाएगा साठ ओम। अच्छा इसी प्रकार, ठीक, हमारे पास थोड़ा सा प्लेस कम, इसी प्रकार आर डबल डैश के वैल्यू निकालेंगे, मतलब इन तीनों को भी श्रेणी क्रम में ले लेंगे, बीस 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 कितना हो जाएगा साठ ओम। अब आप एक चीज़ बताओ, जब इनको आपने श्रेणी क्रम में जोड़ा तो एक प्रतिरोध बना जो कि साठ ओम का, इनको आपने श्रेणी क्रम में जोड़ा एक प्रतिरोध बना साठ ओम का। अब साठ ओम ऊपर और नीचे, ऊपर नीचे किस क्रम में होता है, समांतर क्रम में। लिखेंगे नौ नौ साठ ओम, ठीक है, व साठ ओम को किस क्रम में लेने पर, समांतर क्रम में लेने पर, समांतर क्रम में लेने पर। अच्छा समांतर क्रम का सूत्र क्या होता है, आप कहेंगे एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to. Are one का मान यहाँ आर डैश है, are to का मान आर डबल डैश है, तो आर डैश का मान साठ, आर डबल डैश का मान साठ। देखिए हर सेम, हर एक हर ले लेंगे साठ ही साठ, एक एक कितना हो जाएगा, दो दो से साठ को काटेंगे तीस। अब देखिए एक बटे आर बराबर एक बटे तीस, कैंची गुणा करने पर आर बराबर आपका आ जाएगा तीस ओम। कितना आ जाएगा, आर बराबर तीस ओम। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि इस परिपथ का जो तुल्य प्रतिरोध आया वो आपका तीस ओम आया, इस परिपथ का जो विभवांतर वो साठ ओम है। तो हम धारा निकाल सकते हैं आसानी के साथ। तो यहाँ पर लिखेंगे तो इस परिपथ में प्रवाहित धारा V अपान क्या होगी, आर। तो V का मान कितना साठ, आर का मान कितना आया तीस, तीस एक कम तीस, तीस दूनी साठ। अर्थात इस परिपथ या अमीटर में जो प्रवाहित धारा का मान होगा वो दो एम्पियर होगा। और हमें उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये प्रश्न समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं और इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए भाई इसे रफ कर देते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांचवे का घा पार्ट होगा आपका। देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा बड़े होते हैं ना, व्हाइट बोर्ड पर सॉल्व कराना थोड़ा सा आ, समय तो लगेगा ही, लेकिन समझ में आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है। और समझ में आ गया तो बोर्ड एग्जाम में ऐसा कोई भी प्रश्न आएगा आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, घा पार्ट की ओर। थोड़ा बड़े क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा एक एक क्वेश्चन को, क्योंकि बड़े क्वेश्चन अगर आप समझ लीजिए, हमने बताया ना सत्तर नंबर में जो लॉन्ग क्वेश्चन का पूर्णांक होता है वो आपका पचास नंबर का होता है। पचास नंबर आप तैयार कर लिए तो वन लाइनियर तो आपको तैयार ऐसे हो जाएंगे।
अगला जो क्वेश्चन है वो ये कहता है कि ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक, अचालक एवं अर्धचालकों का वर्गीकरण कीजिए। देखिए ऊर्जा बैंड के आधार पर सबको जानता है चालक क्या होते हैं, अचालक क्या होते हैं, अर्धचालक क्या होते हैं, सबको जानता है। चालक वे पदार्थ होते हैं जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह सुगमता से किया जा सकता है, लेकिन अचालक वे पदार्थ होते हैं जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह सुगमता से नहीं किया जा सकता, जैसे लकड़ी है, ठीक है, कागज है, कोई भी अचालक पदार्थ है उसमें जो इलेक्ट्रॉन होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉन, वो नगण्य होता है, मतलब होता ही नहीं, तो उसमें विद्युत धारा का प्रवाह किया ही नहीं जा सकता। लेकिन जो चालक होते हैं उनमें विद्युत धारा का प्रवाह किया जा सकता है। जैसे चांदी ले लीजिए, चांदी की चालकता सबसे ज़्यादा होती है। तांबा ले लीजिए, एल्यूमिनियम ले लीजिए, तार बनता है कि नहीं बनता इसका? तो वे जो धातुएं होती हैं विद्युत की हमारी क्या होती है, सुचालक होती है, इनमें विद्युत धारा का प्रवाह किया जा सकता है। और जो अचालक होते हैं उनमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं किया जा सकता है। जो अर्धचालक होते हैं, अर्धचालक कौन से पदार्थ होते हैं, जैसे जर्मेनियम, सिलिकॉन, ये अर्धचालक होते हैं। अर्धचालक का मतलब वे चालक जिनकी चालकता जो होती है वह चालकों से अधिक तथा अचालकों से कम, या चालक और अचालक पदार्थों के बीच में होती है, मध्य में होती है, वे पदार्थ हमारे अर्धचालक कहलाते हैं। अर्धचालक में स्पेशल रूप से आते हैं जर्मेनियम और सिलिकॉन, ठीक है, इनकी संयोजकता चार होती है, आप सभी को पता है। तो ऊर्जा बैंड के आधार पर मैं आपको यहाँ पर देखिए एक बार पढ़ा चुका हूँ, लेक्चर अपलोडेड, मैंने कहा जो प्लेलिस्ट उसमें आप ढूंढ लीजिए, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर एक बार बेहतरीन तरीके से समझा देता हूँ इसमें समझना क्या है। ऊर्जा बैंड के आधार पर, ऊर्जा बैंड के आधार पर किसका भाई, ठोसों का वर्गीकरण, ठीक है, ठोसों के वर्गीकरण में पहले आएगा चालक, ठीक है। देखिए ऊर्जा बैंड के आधार पर अगर हम बात करें तो देखिए एक होता है संयोजी बैंड और एक होता है चालन बैंड, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिएगा चालक वे लिखोगे, चालक वे पदार्थ होते हैं, कॉपी पेन उठा लीजिए अगर आपको लिखना है तो लिख सकते हो, चालक वे पदार्थ होते हैं जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह सुगमता से किया जा सकता है, जैसे चांदी, तांबा, एल्यूमिनियम, ठीक है, आदि। अब ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक की परिभाषा क्या होती है? ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक की यह परिभाषा होती है कि जिनके संयोजी बैंड है, ये एक आपके सामने मैंने यहाँ पर बना दिया संयोजी बैंड, ये क्या है आपका संयोजी बैंड, संयोजी बैंड, और एक आपका होता है चालन बैंड, ठीक है, संयोजी बैंड और एक चालन बैंड, ये आपका हो गया चालन बैंड, ठीक है। चालन बैंड को मैंने थोड़ा सा लाइनों से इसे व्यक्त कर दिया, ये चालन बैंड है और ऊपर वाला हमारा क्या भाई संयोजी बैंड है। अब आपको हम बता दें कि जो संयोजी बैंड और चालन बैंड होते हैं किसमें भाई, चालक में, चालक में जो संयोजी बैंड और चालन बैंड होते हैं इनके बीच जो ये आपका एक गैपिंग होती है जिसको हम वर्जित ऊर्जा अंतराल कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्जित ऊर्जा अंतराल। ये जो गैपिंग होती है चालन बैंड और संयोजी बैंड के बीच में, बीच में ये जो गैपिंग होती है एकदम नगण्य होती है, ठीक है, जिससे धारा का प्रवाह आसानी के साथ हो जाता है। ये जो गैपिंग होती है उसको बोलते हैं वर्जित ऊर्जा अंतराल। क्या बोलते हैं? वर्जित ऊर्जा अंतराल। तो आप जब ठोसों के आधार पर चालक को परिभाषित करोगे तो आप कहोगे कि वे पदार्थ जिनके संयोजी बैंड पूर्णतः भरे होते हैं, चालन बैंड भी पूर्णतः भरे होते हैं, संयोजी और चालन बैंड दोनों पूर्णतः भरे होते हैं, ठीक है। और इनके बीच जो वर्जित ऊर्जा अंतराल होता है वो नगण्य होता है, लगभग नगण्य होता है, मतलब होता ही नहीं। जो वर्जित ऊर्जा अंतराल है वो लगभग नगण्य होता है। ऐसे पदार्थों को हम क्या कहते हैं, ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक कहते हैं, सीधी सी बात। अच्छा, अगर हम बात करें अचालक की, अचालक की अगर बात करें, अचालक अभी आप जान चुके हो कि वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह आसानी के साथ नहीं होता है, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पर अचालक वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह आसानी के साथ नहीं होता है, अर्थात जिनमें जो धारा है वो प्रवाहित नहीं की जा सकती, जैसे प्लास्टिक ले लीजिए, रबड़ ले लीजिए, कागज ले लीजिए, शुद्ध जल ले लीजिए, ये सब क्या है, अचालक पदार्थ। अब हम बात करें ऊर्जा बैंड के आधार पर हम कैसे इसकी परिभाषा देंगे, तो ऊर्जा बैंड के आधार पर थोड़ा सा परिभाषा देखिए बदलाव हुआ है। हमने कहा कि जो अचालक होते हैं इनमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं किया जा सकता है, क्यों? क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। तो ऊर्जा बैंड के आधार पर यह बताया गया कि जो संयोजी बैंड है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हमने बनाया संयोजी बैंड, ठीक है, ये हमारा संयोजी बैंड हो गया। ये कौन सा बैंड हो गया, संयोजी बैंड। और नीचे कौन सा बैंड हो गया हमारा, चालन बैंड हो गया। इनके बीच जो वर्जित ऊर्जा अंतराल होता है, इसको हम ईजी से लिखते हैं, एनर्जी गैपिंग बोलते हैं। ये एनर्जी गैपिंग जो होती है वो तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी ज़्यादा होती है। अचालक पदार्थों में जो एनर्जी गैपिंग होती है, वर्जित ऊर्जा अंतराल जो होता है, ये वाली जो बीच में ये गैपिंग है, ये गैपिंग ये जो होती है तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी ज़्यादा होती है। समझ गए कि नहीं समझ गए? अब देखा जाए अगर हीरे की बात करें, हीरा भी तो अचालक है, उसके उसके संयोजी बैंड और चालन बैंड के बीच जो वर्जित ऊर्जा अंतराल होता है, याद रखना छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। समझ गए कि नहीं समझ गए? वो भी अचालक है। तो अगर यहाँ पर हम बात करें अचालक की परिभाषा ऊर्जा बैंड के आधार पर, अचालक के आधार, अचालक वे पदार्थ होते हैं ऊर्जा बैंड के आधार पर जिनके संयोजी बैंड तो पूर्णतः भरे होते हैं लेकिन चालन बैंड पूर्णतः रिक्त होते हैं। याद रखिएगा, संयोजी बैंड पूर्णतः भरे होते हैं लेकिन चालन बैंड क्या होते हैं, पूर्णतः रिक्त होते हैं। इनके बीच जो वर्जित ऊर्जा अंतराल होता है वो तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी अधिक होता है। समझ गए? इस तरीके से आपको अचालक की परिभाषा देखना है। अब बात करें यहाँ पर आगे तीसरे ठोसों में आ जाएगा अर्धचालक। अर्धचालक वे पदार्थ होते हैं जिनकी चालकता चालक और अचालक पदार्थों के बीच में होती है, या आप कह सकते हो अर्धचालक वे पदार्थ होते हैं जिनकी चालकता चालकों से अधिक और अर्धचालकों से क्या, ओ, अचालकों से क्या होती है, कम होती है। ठीक है, अब अर्धचालक में अगर हम बात करें तो अर्धचालक में जो गैपिंग होती है, अ, मतलब वर्जित ऊर्जा अंतराल जो होता है 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। चालक में तो होता ही नहीं, अचालक में तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से अधिक होता है। और जो अर्धचालक होते हैं, अर्धचालक में जो एनर्जी गैपिंग होती, होती है किसके किसके बीच, संयोजी बैंड और चालन बैंड के बीच। थोड़ा सा हम फिगर बार बार बना रहे हैं, थोड़ा पतला या मोटा हो सकता है, उसे आप समझ सकते हैं, बस आपको समझ में आना चाहिए कि हम क्या चीज़ समझा रहे हैं।
देखिए अर्धचालकों में संयोजी बैंड पूर्णतः भरे होते हैं या अथवा थोड़ा सा रिक्त होते हैं। ध्यान से समझिएगा, अर्धचालक में संयोजी बैंड ऊर्जा बैंड के आधार पर मैं बता रहा हूँ, अर्धचालकों में संयोजी बैंड पूर्णतः भरे अथवा थोड़े रिक्त होते हैं, जबकि चालन बैंड पूर्णतः रिक्त अथवा थोड़े भरे होते हैं। इनके बीच जो वर्जित ऊर्जा अंतराल होता है, वर्जित ऊर्जा अंतराल, एनर्जी जो गैपिंग होती है, जिसको हम ईजी से लिखते हैं, ये ईजी लगभग एक दशमलव एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। कितनी होती है? एक दशमलव एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। ठीक है, इस तरीके से आप ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक, अचालक और अर्धचालक को समझा सकते हो, उसका फिगर बना सकते हो और आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, एक नंबर नहीं कटेगा। फिगर बना बना करके तीनों का समझाओगे, पूरे तीन मार्क्स मिलेंगे। तीन मार्क्स का ये क्वेश्चन था। हमें उम्मीद है कि ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर भाई बढ़े और इसे यहाँ पर हम रफ करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है, थोड़ा समय लग सकता है। ठीक है, तो हो सकता है कि एक सेट की चार चार क्लासें दें, लेकिन क्लासें आपको डेली मिलेंगी और जब तक हम सातों सेट नहीं सॉल्व करा देंगे तब तक डेली क्लासें आपको हम देंगे। Physics की, मैथ की भी क्लासें देंगे भाई, मैथ वाले बच्चे परेशान ना हो। चलिए बढ़ते हैं आज के क्लास के अगले क्वेश्चन की ओर। तो ये हमारा पांचवें का घा पार्ट है। अब बढ़ते हैं पांचवें के घा पार्ट के अथवा अथवा वाला जो क्वेश्चन, क्योंकि मैं आपको यहाँ पर अनसॉल्व सॉल्व करा रहा हूँ ना, तो हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा। देखिए यहाँ पर देखिए दिया गया है कि एक विद्युत चुंबकीय तरंग है और एक विद्युत चुंबकीय तरंग, देखिए विद्युत चुंबकीय तरंग चैप्टर का जो वन शॉट क्लास है वो मैंने आपको दे रखा है, उसमें सारे न्यूमेरिकल कराया हूँ, जितना कुछ है सब कुछ मैंने समझाया, आप कीजिए तो। तो यहाँ पर देखिए एक विद्युत चुंबकीय क्षेत्र का एक क्वेश्चन दिया गया है, ये आपका घा का अथवा पार्ट है। एक क्वेश्चन दिया गया है ई इक्वल टू कितना दिया गया है, पचास साइन और कितना दिया गया है ओमेगा ब्रैकेट में टी माइनस ओमेगा अपान में सी, ये दिया गया है, सॉरी ओमेगा नहीं एक्स, एक्स अपान सी, और मात्रक दिया गया है न्यूटन प्रति कूलम। अच्छा, प्रश्न में ये कहा जा रहा है, द्वारा दर्शाया गया है 10 सेंटीमीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ परिच्छेद, जिसको क्षेत्रफल बोलते हैं, ठीक है, तो मतलब हम कह सकते हैं कि जो क्षेत्रफल दिया गया वो 10 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है। इसको ले सकते हैं 10 एक सेंटीमीटर बराबर 10 की घात माइनस दो, इसका स्क्वायर कर लेंगे, आ जाएगा 10 की घात माइनस दो मीटर स्क्वायर। देखिए 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, कुछ गड़बड़ है क्या भाई, 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ये आपका आएगा 10 की घात माइनस चार, दस की घात एक, दस की घात माइनस का तीन मीटर स्क्वायर, यही तो आएगा। अच्छा आगे बढ़ते हैं, 50 सेंटीमीटर लंबाई, जो बेलन की लंबाई दी गई है, लंबाई दी गई 50 सेंटीमीटर, यही दिया गया ना, तो इसको हम लिख सकते हैं 50 एक सेंटीमीटर बराबर 10 की घात माइनस दो मीटर। बात तो समझ में आई कि नहीं समझ में आई? अच्छा आगे अगर हम बात करें इन्होंने कहा बेलन में एक्स अक्ष के अनुदिश ऊर्जा प्राप्त करना है। आप लोगों ने देखिए एक बहुत छोटा सा फार्मूला संधारित्र वाले ही चैप्टर में पढ़ा था, ऊर्जा घनत्व का। ऊर्जा घनत्व को हम यू ई से प्रदर्शित करते हैं। यू ई बराबर यू अपान में क्या होता है, वी. वी होता है एकांक आयतन, और आयतन को हम क्षेत्रफल और गुणे लंबाई लिख सकते हैं। अर्थात हमको यहाँ पर यू का मान निकालना है, ऊर्जा का मान निकालना है, तो सबसे पहले यू ई का मान निकालना पड़ेगा और ए और एल का मान तो दिया गया है, तो बस हम इसका मान दिया गया, ये मान निकालना, यू ई का मान सबसे पहले समीकरण की सहायता से निकालेंगे। आई बात को समझ में कि नहीं समझ में आई? तो चलिए यहाँ पर इस समीकरण की हम तुलना करेंगे, लिखेंगे कि तुलना, आपने एक क्वेश्चन पढ़ी कि तुलना, ठीक है, कि तुलना किससे करेंगे, थोड़ा सा इसका मल्टीप्लाई अंदर से कर लेते हैं, तो ये आपका हो जाएगा ओमेगा टी, है ना, और ओमेगा यहाँ पर भी हो जाएगा गुणा, तो ओमेगा एक्स हो जाएगा। अभी इसकी तुलना करेंगे, ई बराबर E naught sine omega T minus का के एक्स से, ठीक, यही क्वेश्चन तो पढ़ी थी। तो ई नॉट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप कहोगे पचास आ जाएगी, ठीक है, और न्यूटन प्रति कूलाम मात्रक होता है, मात्रक ले लेंगे। अच्छा, ओमेगा टी के स्थान पर ओमेगा टी और ओमेगा के स्थान पर यहाँ पर के के स्थान पर ओमेगा पाँच सी लिखा हुआ है, ठीक, हमको इसकी आवश्यकता है, इतना काम चला लिया। नाउ अब हमने क्या कहा कि अगर ऊर्जा निकालना तो ऊर्जा घनत्व चाहिए, तो ऊर्जा घनत्व यू ई बराबर क्या होता है, one upon two epsilon naught E naught square होता है, ये भी आप लोगों ने पढ़ा है। तो यू ई बराबर one by two epsilon naught की वैल्यू आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घात माइनस का बारह। अच्छा, ई नॉट की अगर बात करें तो ई नॉट की वैल्यू पचास है, पचास का स्क्वायर कर देंगे तो यू ई बराबर आ जाएगा, देखिए एक बटे दो आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घात माइनस बारह, पचास का स्क्वायर पचास पच्चीस और एक जीरो का स्क्वायर दो जीरो। कितना सिंपल क्वेश्चन है, इसे सॉल्व कीजिए आप। इसे आपको सॉल्व करना, सबसे पहले आपको मल्टीप्लाई करना। अब ये नहीं, ये मत सोचना कि हम सॉल्व नहीं कर रहे हैं। देखो सॉल्व करने का बढ़िया तरीका, पॉइंट हटाओ, नीचे दो जीरो बढ़ाओ, दो जीरो से दो जीरो काटो, ठीक है, ऊपर हो जाएगा आठ सौ पचासी और गुणे में पच्चीस और बटे में हो जाएगा दो गुणे दस की घात माइनस बारह, ना काट पाओ इतने छोड़ दो, ठीक है, टेंशन लेने का नहीं, ठीक है, देने का, इतना छोड़ दीजिए क्योंकि ये निकालने के लिए बोला ही नहीं गया है। सीधी सी बात, जो निकालना उस पर हम जाएंगे, ठीक है, जो निकालने के लिए ना बोला जाए उसका कैलकुलेशन करने का क्या मतलब है। चलिए यू ई का मान आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, आ जाएगा। नाउ हमें क्या चाहिए, हमको चाहिए यू ई बराबर यू अपान में ए इंटू में एल, अभी बताया मैंने, तो यू निकालना है तो यू ई गुणे में क्या हो जाएगा, ए इंटू में एल, यही तो हो जाएगा, अभी बताया। तो यू बराबर हमको एनर्जी ऊर्जा ही तो निकालना है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, निकालना है अनुदिश ऊर्जा निकालना है, किसके अनुदिश ऊर्जा निकालना, बेलन के, बेलन का आयतन जो हो जाएगा ए इंटू एल, ए होता है क्षेत्रफल जिसको पाई आर स्क्वायर बोलते हैं, सीधी सी बात। अब चलिए यहाँ पर आर तो दिया नहीं गया है, डायरेक्ट आपको ए दिया गया है तो ए का मान डायरेक्ट आप लिख लेंगे, कोई दिक्कतें नहीं है। यू ई का मान हमने निकाला आठ सौ पचासी गुणे में दस की सॉरी आठ सौ पचासी पूरा मान रखिए यहाँ से पच्चीस, है ना, और गुणे में दस की घात कितना भाई, माइनस का बारह बटे में दो, ये यू ई का मान आ गया। ए का मान कितना है, आप ए का मान कहेंगे दस की घात माइनस तीन, एल का मान कितना है, आप कहेंगे पचास गुणे दस की घात माइनस का दो। अब बताइए आसान हो गया कि नहीं हो गया? तो यू बराबर आठ सौ पचासी गुणे पच्चीस, संख्याओं संख्याओं को पास पास कीजिए, बाकी डर खत्म कीजिए, बटे में ले आओ दो गुणे में दस की घात। ये Physics में कैलकुलेशन करने का तरीका होता है, नहीं तुम यहीं का सॉल्व करोगे, यहीं कठिन कर लोगे, वहां तक पहुंचोगे ही नहीं। जब इसको निकालना ही नहीं तो यहाँ पर कठिन करने क्या हो सकता है, बात खत्म। यहाँ पर निकालना, यहाँ पर कैलकुलेशन मेन करना है, हमारा उद्देश्य ये। दस की घात देखिए माइनस बारह, माइनस तीन, माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह, माइनस दो, माइनस कितना हो जाएगा सत्रह। बताइए इतनी आसान में कि नहीं है, माइनस माइनस जुड़ता है, चिन्ह माइनस का रहता है। अब आप सभी लोग जानते हो दो से पचास को काटेंगे पच्चीस हो जाएगा, ठीक। यू बराबर आठ सौ पचासी गुणे पच्चीस, पच्चीस का गुणा छः सौ पच्चीस और गुणे दस की घात माइनस का सत्रह। आप भैया हमसे नहीं कहना कि नहीं सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। ऊर्जा है, ऊर्जा का मात्रा क्या होता है, जूल। आपको छः सौ पच्चीस का गुणा करना है आठ सौ पचासी से और दशमलव को एक अंक तक ले आना, बाकी पावर में उधर जोड़ देना, ठीक है। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो भाई चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। ये घा पार्ट था पांचवें का। इन क्वेश्चनों को बहुत अच्छे तरीके से आप सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। देखिए रिपीट हो जाते हैं क्वेश्चन कभी-कभी, तो ये ना रहे कि हमने अगर अनसॉल्व हल किया होता तो शायद आज पेपर अच्छा होता, क्योंकि पेपर देने के बाद बहुत सारे विद्यार्थी ये चीज़ सोचते हैं कि अगर हम प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व कर लिए होते तो हमारा ये हो जाता वो हो जाता। तो पहले से ही आप सॉल्व कर लीजिए, आपके पास वक्त है, हम आपको सॉल्व करा रहे हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पर देखिए अगला जो क्वेश्चन अंगा पार्ट, अंगा पार्ट में देखिए पांचवें का अंगा पार्ट, सारे पार्ट यहाँ पर सॉल्व करना है। देखिए अंगा पार्ट में दिए दिए यदि ड्यूट्रॉन नाभिक तथा अल्फा कण की बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियन दी गई है 1.25 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट और दी गई है इसकी अल्फा कण की दी गई है 7.4 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। स्क्रीन पर प्रश्न है, समझते रहिएगा। तो निम्नलिखित अपक्रिया में देखिए अभिक्रिया जो दी गई है वो दिया गया है टू और यहाँ पर दिया गया है वन एच और उसके बाद दिया गया है टू, इस टू को यहाँ पर लिखिए, है ना। ये ड्यूट्रॉन होते हैं, दो ड्यूट्रॉनों का यहाँ पर क्या हुआ, संलयन हुआ है, तो यहाँ पर निर्माण हुआ है अल्फा कण नाभिक का, जिसको टू हीलियम, हीलियम नाभिक कहते हैं, two H E four, helium two H E four, four क्या होता है, न्यूक्लियानों की संख्या, यहाँ पर टू क्या है, न्यूक्लियानों की संख्या, प्लस जो ऊर्जा मुक्त होती है क्यों, इसी का मान निकालना है। ये सब क्रिया में जब दो ड्यूट्रॉनों का संयोग हुआ है, मतलब ये संलयन अपक्रिया है, ठीक है, तो दो ड्यूट्रॉनों का संलयन हुआ है तो अल्फा नाभिक का निर्माण हुआ और कुछ ऊर्जा निकली है, ठीक है। यहाँ पर जो आपकी ऊर्जा निकली है अभिक्रिया में जो क्यों है उसका मान निकालना है। तो देखिए जो ऊर्जा होती है जिसको बंधन ऊर्जा कहते हैं, जो ऊर्जा क्यों होती है उसका सूत्र होता है संलयन के बाद बाद ऊर्जा है ना, माइनस संलयन के पहले, संलयन के पहले ऊर्जा, ये भैया सूत्र होता है, इस पर बेस क्वेश्चन लगता भी है। अब इसका देखिए सबसे आसान तरीका, जैसे क्यू का मान निकालना आपको, संलयन के बाद ऊर्जा निकालना है, तो देखिए संलयन के बाद हमारा हीलियम नाभिक जिसको अल्फा कण आपने बोला है, ऊर्जा की अगर बात करें तो प्रति न्यूक्लियन दिया गया है, अल्फा कण की कितनी दी गई है? 7.4। प्रश्न में देखिए अल्फा कण की कितनी दी गई? 7.4 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर न्यूक्लियन कितने हैं, तो आप कहोगे चार, तो चार से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। अच्छा यहाँ पर देखिए तो हाइड्रोजन की प्रति न्यूक्लियन मतलब एक न्यूक्लियन की एनर्जी दी गई 1.25 दी गई, दी गई कि नहीं? और ड्यूटेरियम में कितने न्यूक्लियन है, आप कहोगे दो। क्लियर? अब देखिए ये केवल एक ड्यूटेरियम की हमने एनर्जी लिखी है, लेकिन आगे देखिए दो है, मतलब इसी को एक बार रिपीट करना है पुनः। आई बात समझ में? तो ये हो जाएगी संलयन के पहले ऊर्जा और ये संलयन के बाद ऊर्जा। संलयन के बाद की ऊर्जा जो होगी वो ज़्यादा होगी, संलयन के पहले ऊर्जा कम होगी। ठीक है, आप चलिए इसको माइनस कर देते हैं, चार चौक सोलह हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस एक उनतीस, उनतीस दशमलव छः मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिख देते हैं माइनस। यहाँ पर देखोगे तो एक दशमलव दो पाँच का गुणा दो से करोगे तो ये आपका होगा दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच, ठीक, और ये भी होगा दो दशमलव पाँच, और ये भी मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। तो क्यू बराबर आपका हो जाएगा उनतीस दशमलव छः मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच कितना हो जाएगा, पाँच, पाँच हो जाएगा या पाँच दशमलव जीरो, ठीक, इसको ले सकते हैं मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। चलिए जब आप उनतीस दशमलव छः से पाँच घटाओगे तो ये आ जाएगा चौबीस दशमलव छः मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, अर्थात इस संलयन में जो क्यू का मान होगा वो चौबीस दशमलव छः मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा। और हमें उम्मीद है कि आपको बेहतरीन तरीके से प्रश्न समझ में आया होगा। तो इस तरीके से पांचवें के सभी पार्ट सॉल्व होते हैं। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पर, जो कि खंड या है। ठीक है, खंड या में जो प्रश्न आते हैं वो पाँच पाँच नंबर के होते हैं। इसमें कहा गया कि आंशिक परावैद्युत पदार्थ से भरे समांतर पट्ट संधारित की धारिता का व्यंजक ज्ञात कीजिए। मैंने देखिए आपको एक क्लास प्रोवाइड की है जिसमें मैंने आपको ट्रिक से बताया है, जब समांतर पट्ट संधारित की प्लेटों के बीच आंशिक रूप से कोई परावैद्युत पदार्थ रखा हो और जब कोई परावैद्युत पदार्थ न रखा हो, एक ट्रिक से मैंने आप लोगों को इस डेरिवेशन को करना बताया है। तो यहाँ बताने का कोई औचित्य नहीं है, आपको लिंक मैं दे देता हूँ इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, आप वहाँ से प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा डेरिवेशन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। और उसमें आप अच्छे तरीके से उस डेरिवेशन को तैयार करा लिए और हमें उम्मीद आपने पहले से तैयार कर लिया होगा, ठीक है। अब इसमें इस एक साथ में न्यूमेरिकल लगा, इसको बता देते हैं। लिखा यदि संधारित्र में 100 माइक्रो कूलाम तक आवेशित किया गया, क्योंकि आपको पता है अगर एक अनसॉल्व पेपर हल कराने में हम आपको सारे डेरिवेशन यहाँ सॉल्व करने लगे तो कितना समय लगेगा, तीन घंटे का पेपर होता है। आप समझ सकते हो ये व्हाइट बोर्ड है, कोई कॉपी पेन नहीं है कि हम लेके जुट जाएं। तो मैंने आपको सॉल्व करा दिया है, आपको देखना है केवल, बस पाँच ही छः मिनट की क्लास होगी, ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं।
यदि संधारित्र को 100 माइक्रोफैरेड तक आवेशित किया गया, पहले आवेश आपको समझिए, इस प्रश्न को समझिएगा, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः का का पार्ट है। पहले आवेश दिया गया, उसको आवेशित किया गया 100 माइक्रोकूलाम, ठीक है। अब उसके बाद इन्होंने कहा आवेशित किया गया हो तथा संधारित्र के अंदर रखे गुटका, अब संधारित्र के अंदर जो गुटका रखा उसका परावैद्युतांक दिया गया है के बराबर दो, ठीक है, परावैद्युतांक को कोई मात्रा नहीं, तो संधारित्र के अंदर रखे परावैद्युत गुटके पर प्रेरित आवेश निकालना है। तो अगर संधारित्र के अंदर रखे गुट पर, गुटके पर प्रेरित आवेश निकालना, जिसको क्यू डैश कहते हैं, तो पहले जिस जितना आवेश था और जब आप के परावैद्युतांक वाले गुटके में रखोगे तो आवेश का भाग कर देंगे, आवेश को भाग कर देंगे परावैद्युतांक से, और जब दोनों का अंतर निकालेंगे तो प्रेरित आवेश हमें पता चलेगा। इस न्यूमेरिकल को अच्छे तरीके से समझ लीजिए। इसका यही तरीका है कि पहले जो प्रेरित आवेश है उससे जब हम के परावैद्युतांक वाले, के परावैद्युतांक वाले माध्यम में रखते हैं तो जो उसका आवेश होता है वो एक बटे के गुना हो जाता है पहले आवेश का, ठीक है। तो पहले आवेश क्यों था, जब हमने के परावैद्युतांक वाले गुटके में रखा, मतलब माध्यम में रखा जिस गुटके के अंदर जिसका परावैद्युतांक के है, तो आवेश का वन अपान के गुना हो गया, दोनों का अंतर प्राप्त करेंगे तो हमको प्रेरित आवेश पता चलेगा, ये सूत्र होता है। तो यहाँ से जब हम क्यू डैश का मान निकालेंगे भैया, तो क्यू की वैल्यू आपकी हो जाएगी, देखिए क्यू पहले कॉमन ले लो, तो ये वन माइनस वन अपान कितना हो जाएगा के, ठीक, क्यू डैश बराबर क्यू की अगर बात करें तो सौ माइक्रोफैरेड है, सौ माइक्रो कूलाम है, वन माइनस के का मान कितना है दो, क्यू डैश बराबर सौ, एक से एक बटे दो को घटाओगे एक बटे दो, सौ को काटोगे क्यू बराबर आ जाएगा पचास, और वो था माइक्रो कूलाम में, तो ये आंसर भी माइक्रो कूलाम में आएगा। तो प्रेरित आवेश का मान कितना हो जाएगा पचास माइक्रो कूलाम। इस प्रश्न को याद रखिएगा, इस टाइप का कोई प्रश्न बने तो आपको करना है। अच्छा आगे बढ़ेंगे, स्थिर वैद्युत के गौस अथवा का पार्ट है, स्थिर वैद्युत के गौस नियम को लिखिए और इसकी सहायता से कूलाम के नियम का निगमन कीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को अच्छे तरीके से यहाँ पर आपको करा देते हैं। कूलाम के नियम का निगमन आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। गौस के प्रमेय की सहायता से कूलाम के नियम का निगमन करना है, ऐसे नहीं लिखना, नहीं तो नंबर नहीं मिलेंगे भैया, ठीक है, फिर गड़बड़ हो जाएगी बात। देखिए पहले गौस का नियम आपको पता होना चाहिए। गौस का नियम बंद पृष्ठ के लिए लागू होता है। किसी बंद पृष्ठ के लिए, कोई हमारे पास एक बंद पृष्ठ है, किसी बंद पृष्ठ के लिए जो परिबद्ध कुल आवेश होता है, ठीक है, ये बिंदु ओ है जिस पर आवेश रखा है, परिबद्ध कुल आवेश, गौस की प्रमेय तो पढ़े हो ना, गौस की प्रमेय तो पढ़े हो, गौस की प्रमेय से क्या होता है, गुजरने वाला कुल वैद्युत फ्लक्स फाई ई बराबर होता है क्यू अपान एप्सिलॉन not, ठीक है। किसी बंद पृष्ठ के लिए परिबद्ध कुल आवेश वन अपान एप्सिलॉन not गुना होता है, अर्थात उस बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाला कुल वैद्युत फ्लक्स जिसको फाई ई से व्यक्त करते हैं वो कुल आवेश का वन अपान एप्सिलॉन not गुना होता है, इसे गौस की प्रमेय कहते हैं, ठीक है। गौस की प्रमेय है तो यहाँ पर लिखेंगे गौस की प्रमेय से, क्योंकि हमको इसी की सहायता से कूलाम के नियम का निगमन करना है। तो गौस की प्रमेय से हम जानते हैं फाई ई बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन not होता है। यहाँ पर आपने निगमन किया होगा तो एक क्षेत्रफल वेक्टर की रचना की होगी जिसको हम डी ए वेक्टर बोलते हो। क्षेत्रफल वेक्टर की दिशा जो होती है और जो वैद्युत क्षेत्र की दिशा होती है वो दोनों की डायरेक्शन एक ही होती है।
दोनों की डायरेक्शन क्या होती है, एक ही होती है। क्षेत्रफल वेक्टर और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की डायरेक्शन एक ही होती है। अर्थात जो क्षेत्रफल वेक्टर आपका डीए है और जो वैद्युत क्षेत्र ई है, इसके बीच का जो एंगल होता है वो जीरो डिग्री होता है। ठीक है, हम जानते हैं कि वैद्युत फ्लक्स की परिभाषा से हमने पढ़ा है वैद्युत फ्लक्स बराबर होता है, क्या होता है, वैद्युत फ्लक्स फाई ई बराबर होता है ई इंटू में D A, E vector into में डी ए वेक्टर। आपको मैंने बताया था कि ई और डी ए दोनों सदिश राशि हैं, दो सदिश राशियों का जो क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट होता है वो उनके परिमाण और उनके बीच बनी कोज्या के गुणनफल के बराबर होता है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर चूंकि देखिए हम अभी बात जो कर रहे हैं वो अल्प पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स निकाल रहे हैं इस पृष्ठ से। ठीक है, हम संपूर्ण पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स निकालेंगे, संपूर्ण पृष्ठ से, संपूर्ण पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स गुजरने वाला। जब संपूर्ण पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स निकालते हैं तो हम क्या कर देते हैं, समाकलन कर देते हैं। क्या कर देते हैं, समाकलन कर देते हैं भैया। डी फाई का समाकलन कर देंगे, डी फाई ई का समाकलन, और vector E into D A किसके बराबर हो जाएगा, E D A cos theta अभी बताया। यहाँ पर दोनों सदिश राशियां डॉट प्रोडक्ट इनके कोज्या के गुणनफल के बराबर होगा, इनके परिमाण और कोज्या के गुणनफल के बराबर। अब देखिए जब डी फाई ई का समाकलन करेंगे, समाकलन करना तो जानते हो भाई, फाई ई हो जाएगा, डी हट जाता है, ई यहाँ से बाहर हो जाएगा। ठीक है, ये कितना हो जाएगा, देखिए ई बाहर हो जाएगा और ये डी ए हो जाएगा, और कॉस हमने कहा थीटा की वैल्यू यहाँ क्या आती है, जीरो। ई और डी ए क्षेत्रफल वेक्टर दोनों एक ही दिशा में होने की वजह से कोण कितना बनता है, जीरो। अब बात करें तो फाई ई बराबर आपका यहाँ से हो जाता है ई, और कॉस जीरो की वैल्यू वन हो जाती है, और समाकलन किसका हो जाता है, डी ए का। अब यहाँ पर ये एक आपका गोली पृष्ठ है, गोली की त्रिज्या अगर आर हो तो क्षेत्रफल गोले का कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो फाई ई बराबर आपका हो जाएगा ई इंटू में कितना भाई, फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, हम करते क्या हैं, इसको समीकरण दो मान लेते हैं, इसको समीकरण एक मान लेते हैं, और छोटा सा काम यहाँ पर क्या करते हैं, समीकरण एक व दो से, ये भी फाई ई है, ये भी फाई ई है, दोनों पक्षों की तुलना करने पर क्यू अपान यहाँ पर देखिएगा ई इंटू में फोर पाई आर स्क्वायर, मतलब ये पक्ष जो होगा इस वाले पक्ष के बराबर होगा, क्यू अपान में किसके बराबर हो जाएगा, एप्सिलॉन not. परंतु आपने एक चीज़ और पढ़ा है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा में पढ़ा है कि जो परीक्षण आवेश क्यू नॉट होता है, ठीक है, ई बराबर एफ अपान क्या, सॉरी ई बराबर, सॉरी ई बराबर एफ अपान क्या होता है, क्यू नॉट. परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल और परीक्षण आवेश के अनुपात को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो यहाँ पर मान रख देंगे, तो यहाँ से जब मान रखेंगे ई का मान एफ अपान क्यू नॉट गुणे में फोर पाई आर स्क्वायर बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट. अब इतना तो जानते हो एफ का मान निकालना है कूलाम के नियम में, तो क्यू नॉट क्यू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्यू क्यू नॉट हो जाएगा, बटे में एप्सिलॉन नॉट है ही है, गुणे वाली चीज़ कहाँ आती है, बटे में, तो बटे में आपका आएगा फोर पाई आर स्क्वायर, बटे में पहले से एप्सिलॉन नॉट उपस्थित है। इसको सही तरीके से लिख लो तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, ऊपर है क्यू क्यू नॉट और नीचे है आर स्क्वायर. तो आप देख सकते हो, आप लिखोगे यही कूलाम का नियम है। क्या है, यही कूलाम का नियम है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि गॉस की प्रमेय से कूलाम के नियम का हमने निगमन कर दिया है और प्रश्न में यही पूछा गया था, ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, यही तरीका अपनाइए, ठीक है। और इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आज की क्लास आधे घंटे में रखते, आधे घंटे की रखते हैं और मैं आपको सूचित कर दे रहा हूं कि क्लास अब आपकी कंटिन्यू होगी, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।